छत्तीसगढ़ के Baloda Bazar शहर में सनातनी समुदाय के आंदोलन के दौरान 10 जून को हुई हिंसा के सिलसिले में शनिवार को Congress विधायक Devendra Yadav को गिरफ्तार किया गया। Baloda Bazar के पुलिस अधीक्षक विजय अग्रवाल ने बताया कि यादव को दुर्ग जिले में उनके आवास से गिरफ्तार किया गया। पुलिस की कार्रवाई की खबर फैलने के बाद यादव के कई समर्थक दुर्ग के भिलाई नगर इलाके में उनके आवास के बाहर इकट्ठा हुए और नारेबाजी की। पार्टी का प्रभावशील युवा चेहरा यादव भिलाई नगर निर्वाचन क्षेत्र से दूसरी बार विधायक है। गिरफ्तारी को लेकर यादव ने भाजपा सरकार पर Congress कार्यकर्ताओं को फंसाने का आरोप लगाया है। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News. दरअसल 10 जून को Baloda Bazar शहर में सनातनियों की तरफ से विजय स्तंभ की कथित तोड़फोड़ के खिलाफ बुलाए गए विरोध प्रदर्शन के दौरान भीड़ ने एक सरकारी कार्यालय और 150 से ज्यादा गाड़ियों में आग लगा दी। सनातनियों की तरफ से दशहरा मैदान में आयोजित प्रदर्शन के दौरान यादव सहित Congress के नेताओं ने कथित तौर पर एक सार्वजनिक बैठक में भाग लिया था। 10 जून की आगजनी के सिलसिले में भारतीय राष्ट्रीय छात्र संघ और भीम रेजिमेंट के सदस्य सहित लगभग 150 लोगों को गिरफ्तार किया गया था। बता दूं कि मध्ययुगीन समाज सुधारक बाबा गुरु घासीदास द्वारा स्थापित प्रभावशील सनातनी समुदाय छत्तीसगढ़ में सबसे अनुसूचित जाति समूह का प्रतिनिधित्व करता है। वहीं गिरफ्तारी के बाद सत्तारूढ़ भाजपा पर निशाना साधते हुए यादव बोले कि वो सरकार से नहीं डरते और लोगों के लिए अपनी लड़ाई जारी रखेंगे। उन्होंने भिलाई में कहा कि राज्य सरकार Baloda Bazar आगजनी मामले में Congress कार्यकर्ताओं को फंसाने की कोशिश कर रही है। सनातनी समुदाय के युवा और निर्दोष लोगों के लिए आवाज उठाने पर सरकार ने मेरे खिलाफ कार्रवाई की। मैं सरकार से नहीं डरता और कानूनी लड़ाई लड़ूंगा। यादव ने दावा किया कि वो पहले भी Baloda Bazar पुलिस के समक्ष तलब किए जाने के बाद पेश हुए थे। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने यादव की गिरफ्तारी को राजनीतिक प्रतिशोध करार दिया और पुलिस से राजनीतिक दबाव में कार्रवाई नहीं करने को कहा। बघेल ने आरोप लगाते हुए कहा कि पूरी घटना में सरकार और पुलिस की भूमिका संदिग्ध है। घटना में भाजपा के पूर्व विधायक सनम जांगिड़ की कथित भूमिका सामने आने के बावजूद भाजपा के किसी भी सदस्य से न तो पूछताछ की गई और न ही उसे गिरफ्तार किया गया। बता दूं, यादव पर धारा 153 ए यानी विभिन्न समूह के बीच दुश्मनी को बढ़ावा देना, 120 बी यानी आपराधिक साजिश, 147 यानी दंगा कराने की सजा, 186 किसी सरकारी कर्मचारी को उसके कर्तव्य पालन से रोकना, 353 यानी सरकारी कर्मचारी को उसके कर्तव्य पालन से रोकने के लिए हमला या आपराधिक बल का प्रयोग करना, 307 यानी हत्या का प्रयास और भारतीय दंड संहिता और सार्वजनिक संपत्ति क्षति निवारण अधिनियम 1984 की अन्य धाराओं के तहत मामला दर्ज हुआ है। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।